रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम।
ईश्वर की गति न्यारी और बुद्धि से परे है। हमें यह मानकर चलना चाहिए कि मनुष्य की कोई बिसात नहीं, परमात्मा की ही मर्जी सब कुछ है। हमारी इच्छाएं पवित्र से पवित्र होने पर भी पूरी नहीं होती। इसमें भी एक गूढ़ अर्थ है। हमारी इच्छा नहीं बल्कि ईश्वर की इच्छा पूरी होगी। लेकिन सबसे बड़ी परीक्षा तो तब होती है जब हमारे पवित्र उद्देश्यों की प्राप्ति के मार्ग में बाधाएं पहुंचाई जाती है। मैं बारीकी से देख सकता हूं कि प्रकृति जैसा कोई दयालु नहीं है। प्रकृति ही ईश्वर है, ईश्वर ही प्रेम है और भूल के लिए प्रेमपूर्ण दंड तो दिए ही जा सकते हैं ना। अब कोई कहे कि मच्छरों, मक्खियों और जीवाणुओं की आत्मा नहीं होती, तो क्या ऐसा कहकर हमें परमात्मा के कार्य क्षेत्र को सीमित करने का अधिकार है? क्या हम नहीं जानते कि इस ब्रह्मांड में असंख्य सूरज, तारे और ग्रह नहीं है? सच पूछो तो ईश्वर वाकई एक और अद्वितीय है। वह अगम, अगोचर और मानव जाति के अधिकांश के लिए अज्ञात है। वह सर्वव्यापी है। वह बिना आँखों के देखता है, बिना कानों के सुनता है। वह निराकार और अखंड है। वह अजन्मा है। उसकी न माता है, न उसकी पिता है और न उसकी संतान। फिर भी वह माता, पिता, पत्नी या संतान के रूप में पूजा अर्चना को ग्रहण करता है। यहाँ तक कि वह काष्ठ और पाषाण के रूप में भी पूजा और अर्चना को अंगीकार करता है। हालांकि वह न तो काष्ठ है और न ही पाषाण।
वह हाथ नहीं आता, पकड़ में आता दिखता तो है, लेकिन निकल जाता है। अगर हम उसे पहचान सकें तो वह हमारे बिल्कुल पास है, पर यदि हम उसकी सर्वव्यापकता को अनुभव न करना चाहें तो वह हमसे बहुत दूर है। ईश्वर सचमुच अद्वितीय और अलौकिक है।
राजा राम पतित पावन सीताराम।